Dev Next Level.
नमस्ते, मैं हूं देव, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। यहाँ पर हमारे सामने दो साउंड्स हैं, एक बार हम पहले सुन लेते हैं कि ये क्या कहती हैं, राइट। ओके, यहाँ पर मैंने एक बेस का एक सिंगल नोट रखा है। यहाँ पर आप कॉर्ड रख सकते हैं, कोई भी मेलोडी रख सकते हैं। आपको सिर्फ समझाने के लिए मैंने यहाँ पर एक ये चीज़ यूज़ की है। और नीचे हमारे पास किक है जो आप देख सकते हैं, और दोनों जब एक साथ चलती हैं तो मैं देखता हूं कि मेरी किक के अंदर भी लो फ्रीक्वेंसी का कंटेंट है और डेफिनेटली मेरी बेस का जो नोट है वो भी है। तो आपस में वो एक दूसरे को थोड़ा परेशान कर रहे हैं, इंटरफेयर कर रहे हैं। ये हो सकता है किसी वोकल के साथ आपका हो रहा हो, किसी कॉर्ड के साथ हो रहा हो, कोई आपने कॉर्ड प्रोग्रेशन बनाया है। तो मुझे क्या चाहिए, यहाँ पर एक टॉपिक इंट्रोड्यूस होता है जिसका नाम है साइड चेन, और वो हम कंप्रेसर की मदद से करते हैं। कंप्रेसर टेक्निकली क्या है वो हम आने वाले लेक्चर्स में देखेंगे। यहाँ पर बहुत ही जल्दी से हम देखते हैं कि मैं क्या करने वाला हूँ। मैंने सेलेक्ट किया मेरा किक वाला और यहां पर मैं गया, यहां पर अगर आप देखेंगे लिखा है सेंड, इस पर क्लिक किया, यहां से गया मैं बस, और यहां से मैं एक बस, चलिए बस नंबर वन, मैं जैसे ही इस पर क्लिक करूंगा आप देखेंगे यहां पर मेरे पास एक ऑक्स चैनल यहां, यहां पर लिखा है बस, ठीक है। अब दो चीजें यहां पर ध्यान रखनी है। पहली चीज, जो ये स्टीरियो आउटपुट है इस पर मैंने क्लिक किया और मैंने कहा नो आउटपुट, मुझे यहां से कोई भी आउटपुट नहीं चाहिए, राइट। दूसरी चीज, यहां पर जब हम जाते हैं, ये जो मैंने बस बनाई है इसका वॉल्यूम जो है मुझे वो जीरो कर देनी है। तो पकड़ के आप इस तरह कर देंगे या फिर आप प्रेस करेंगे अपने कीबोर्ड पे ऑप्शन और इस पे एक सिंगल क्लिक दे देंगे। ये जीरो जीरो पे हो गया। बहुत ही सिंपल, बहुत ही ईजी। यहां से मैं जाता हूं मेरे सब पे, कॉर्ड पे, मेलोडी भी, कुछ भी आप कहना चाहें। यहां गया, यहां से मैं ऑडियो इफेक्ट्स में गया, कंप्रेसर चाहे यहां से ले लीजिए, चाहे आप डायनामिक्स के अंदर भी लें तो भी एक ही बात है। और जो कंप्रेसर है लॉजिक का वो बाय डिफॉल्ट इस तरह से नजर आता है। यहाँ पर मीटर दिखते हैं और यहाँ पर ग्राफ दिखते हैं। ये ओवरऑल क्या चीज़ करता है, टेक्निकली कंप्रेसर क्या है, ये हम आने वाले लेक्चर्स में बहुत ही डिटेल में पढ़ने वाले हैं। यहाँ पर फिलहाल हम पढ़ रहे हैं साइड चेन। अब यहाँ पर देखिए क्या करने में वाला हूँ। यहाँ टॉप पे लिखा है साइड चेन, इस पर मैंने क्लिक किया और यहाँ से मैं गया बस, और बस में वहां पर लिखा है Dev next level boom bap kick. ये मेरे सैंपल पैक की किक है। आप जाके मेरी Dev next level dot in website पे बहुत सारे सैंपल फ्री भी हैं, पेड भी हैं, आप चेक कर सकते हैं। इसमें मैंने क्लिक कर दिया। अब ये साइड चेन हो गया है मेरी किक वाली बस के साथ। यहां पर मैं थ्रेशोल्ड को बहुत डाउन कर दूंगा और रेशियो को काफी अप कर दूंगा। ये थोड़ा सा हार्ड कंप्रेशन है। अब ये क्या होने वाला है, एक तकड़ी की तरह जैसे हम तोलते हैं, एक तरफ आपने किक रख दी और दूसरी तरफ आपने बेस रख दी। जब किक ऊपर जाएगी तो बेस नीचे आएगी, जब बेस ऊपर जाएगी तो किक नीचे आएगी। ये इस तरह की मैंने चीज कर दी है। वो क्यों की है, सो that जब भी मेरा किक यहाँ पर हिट करे तो इसका जो वॉल्यूम है थोड़ा सा वो डाउन हो जाए और जहां पर किक नहीं है वापस वो वॉल्यूम अप हो जाए, सो दैट वो एक दूसरे को इंटरफेयर भी ना करें और बहुत ही अच्छी एक बाउंसी सी फील दें। सुनते हैं क्या चीज़ बनेगी। आप अकेले बेस के ऊपर ही ध्यान दीजिए, वो हम्म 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 वो इस तरह होना शुरू हो गया। पहले क्या था, अगर मैं इसे म्यूट कर दूं, एक सिंगल नोट, राइट, वापस मैं इसे क्लिक करता हूं। अब जब इस पे हम क्लिक करेंगे तो जहां मेरी किक आती है वहां पर उसका वॉल्यूम थोड़ा डाउन हो जाता है और बाकी अप होता जाता है। तो बहुत ही एक बाउंसी सी फील आती है, बहुत ही ब्यूटीफुल फील आती है। यहाँ पर हम ग्राफ वाले रिप्रेजेंटेशन के अंदर देख सकते हैं, जैसी किक आती है वॉल्यूम डाउन हो जाता है, जब किक चले जाती है वॉल्यूम अप हो जाता है। इस चीज को हम कहते हैं साइड चेन कंप्रेशन। और अकेला कंप्रेशन क्या है, ये पूरा कंप्रेसर क्या चीज करता है, बहुत अलग-अलग तरह के यहाँ पर हमें दिए गए हैं, बहुत डिटेल में हम पढ़ने वाले हैं आने वाले लेक्चर्स में। तब तक के लिए Dev next level signing out, नमस्ते।
Dev next level.